एक ऐसा प्रवचनकार जिसके प्रवचन श्रवण के लिए हर जाति, संप्रदाय, समाज, क्षेत्र के लोग आतुर रहते हैं। एक ऐसा आत्मार्थी संत जो श्रमण संस्कृति की लौ को भौतिकता की चकाचौंध में भी निरंतर प्रज्वलित रखने हेतु संकल्पित है। एक ऐसा आध्यात्मिक योगी जो अपनी ध्यान साधना के द्वारा पूरे विश्व को सुख, शांति, समृद्धि का मार्ग दिखा रहा है। एक ऐसा समाज सुधारक जो अपनी परंपराओं के निर्वहन के साथ सामाजिक विसंगतियों, कुरीतियों, आडंबरों पर वैज्ञानिक तरीके से प्रहार कर रहा है। ऐसे महान व्यक्तित्व का नाम है Acharya सम्राट पूज्य श्री Shivmuni जी महाराज साहेब। ये अनुपम महापुरुष अपनी ध्यान साधना से, अपने चिंतन से, अपने पुरुषार्थ से संसार को एक नए उजाले की ओर ले जा रहा है। उजाला ज्ञान का, उजाला ध्यान का, उजाला उच्चतम शिखर पर जाने का।
अरिहंत परमात्मा महाविजय क्षेत्र में विराजमान, जिनकी अनंत अनंत कृपा हम सब पर बरस रही है, उस परमपिता परमात्मा देवाधिदेव क्षमा शर्मन त्रिलोकीनाथ तीनों लोगों को एक साथ जानते हैं और देखते हैं, सर्वज्ञ सर्वदर्शी हैं, आत्मगुणों को प्रकट कर चुके हैं। करुणा निधान उस प्रभु को अनंत अनंत नमन, प्रार्थना, कृतज्ञता के भाव। शासनपति bhagwan mahaveer, जिनका धर्म शासन, धर्म संघ, धर्म तीर्थ में हम सब धर्म का अमृत पान कर रहे हैं, उस प्रभु की वाणी को, प्रभु के ज्ञान को, प्रभु की साधना को, प्रभु की मंगल मैत्री को अनंत अनंत नमन, प्रार्थना, कृतज्ञता के भाव। प्रतिक्रमण का आध्यात्मिक स्वरूप। प्रतिक्रमण क्या है? प्रतिक्रमण आप रोज प्रतिक्रमण करते हो, कैसे प्रतिक्रमण करते हो और प्रतिक्रमण का अर्थ क्या है? प्रतिक्रमण, अतिक्रमण का प्रतिक्रमण करना। प्रतिक्रमण कोई सुबह शाम का नहीं होता। जब भी आपके मन में भाव आया कि मैंने अतिक्रमण कर लिया, पीछे आ जाओ।
जो हमने इंद्रियों से, बुद्धि से, मन से, विचारों से, संस्कारों से, भावनाओं से अपनी एक धारणा बना ली, उस धारणा से अनुसार हम किसी का मूल्यांकन करते हैं। हम किसी को देख करके मूल्यांकन करते हैं, किसी के वस्त्र पहन करके मूल्यांकन करते हैं, किसी के धन को देख करके मूल्यांकन करते हैं, किसी की बुद्धि को देख करके मूल्यांकन करते हैं। मन से, बुद्धि से, विचारों से, संस्कारों से, धारणाओं से, परंपराओं से पार होकर के वापस लौटने का नाम है प्रतिक्रमण। जैसे आप यहाँ से, घर से यहाँ आए, आने पर आप चाहे गाड़ी में आए, स्कूटर में आए, पैदल में चल के आए, बैठ करके प्रतिक्रमण करो। मेरे आने में, जाने में, किसी को देखने में कोई प्रतिक्रिया तो नहीं होगी, प्रतिक्रमण कर लो। भगवान ने मुनिराज को कहा है, मुनिराज जब भिक्षाचरी के लिए जाते हैं, जगह जगह से भिक्षा मांग के लाते हैं, आकर के प्रतिक्रमण करें। इच्छाकरण का पाठ प्रतिक्रमण का है। इच्छा कारण संधि से भगवान ईरिया वयं परिक्रमामि इच्छिंग इच्छामि परिक्रमयं ईरिया वैया विरान आए गमना गमने पानक कमने बिया कमने हरिया कमने ओसा उतंग पनक दग मट्टी मकड़ा संताना संकमने जे में जीवा विराइया एक इंदिया बेइंदिया तेंदिया चौरिंदिया पंचेंदिया अभिहया बत्तिया लेसिया संगाइया संगटिया प्रयाविया किलामिया उद्दविया ठाना उठाना संकामिया जे में जीवा विराविया तस्मिच्छामि दुक्कड़। केवल पाठ नहीं, एक एक शब्द के साथ आपका भाव जुड़ना चाहिए। एक इंद्रिय की हिंसा तो नहीं कर ली, दो इंद्रिय, तीन इंद्रिय, चार इंद्रिय, पांच इंद्रिय, किसी को उठा के रख दिया, मसल दिया, ऐसे भाव आ गया। जो जो शब्द आप उच्चारण करते हैं उसके साथ आपका भाव जुड़ा होना चाहिए, वह प्रतिक्रमण। कुछ भी करो, आपने भोजन बनाया, भोजन बनाने के बाद प्रतिक्रमण करो। करते हैं कि नहीं करते? कोई कोई करते होंगे। भोजन बनाते के समय आपने छह का जीवों का रम श्रम किया, अग्नि का दोष लगा, पानी का दोष लगा, वनस्पति जगत का दोष लगा। उसमें जब आप कोई उसको संस्कारित करते हैं, कोई जीव होते हैं उसको निकालते हैं, उसको करते हैं, बेंद्री तेंद्री चरिंद, छह काया जीवों के प्रभु, जहाँ जहाँ मेरी विराधना हुई हुई और मैंने जो कुछ किया काया से किया, शरीर ने किया, आत्मा मात्र दृष्टा रही। मैं प्रभु जो जो शरीर से दोष लगा, मन वाणी से दोष लगा, अंतःकरण से प्रतिक्रमण करती। भेद ज्ञान जरूरी है, हर बात में भेद ज्ञान जरूरी है। जैसे युवाचार्य जी फरमा रहे थे अभी, माँ रुष माँ तुष की बात, उसने जान लिया था कि जैसे मैं अलग हूँ ये अलग है, भेद विज्ञान।
उठते बैठते चलते सोते भेद ज्ञान बने। तो भाई भोजन बनाया, भोजन बनाने के बाद आप भोजन करते हैं, भोजन करने के बाद आप प्रतिक्रमण कीजिए, रस लेके भोजन किया, इंद्रियों के स्वाद लेके भोजन किया, आह मज़ा आ गया, बढ़िया मसाला, बढ़िया ये किया, कितने कर्मों का बंधन किया। ये कितना दोष लगा लेते हैं हम, बैठे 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 क्रिया प्रतिक्रिया कितने कर्मों का बंधन कर लेते हैं। देखिए, भोजन बनाते समय, भोजन परोसते समय, भोजन खिलाते समय तुम ये मत सोचो कि मेरा आज का भोजन बहुत बढ़िया बने और मेरी प्रशंसा हो, पतिदेव मेरी प्रशंसा करे, क्या बढ़िया भोजन बनाया आज तो मज़ा आ गया और तुमको आज का दिन सार्थक हो गया, मैंने भोजन बनाया। तुमने कितने कर्मों का बंधन कर लिया और पतिदेव ने कितने कर्मों का बंधन तुम्हारी अनुमोदना करके कर लिया। अनुमोदना रसनेन्द्रिय के स्वाद के लिए तुम उसकी प्रशंसा कर रहे हो। तुम सोचो कि मेरे द्वारा बनाया हुआ भोजन कोई अतिथि, कोई साधु, कोई भूखा, कोई ब्राह्मण, कोई तपस्वी, कोई ज्ञानी, कोई साध्वी, कोई साधु मेरे द्वार पर आया और मेरा द्वारा हुआ बनाया हुआ भोजन मैं से ले ग्रहण कर ले तो मेरा सौभाग्य है। तुम भोजन खाते समय भी भावना रखो कि भोजन आपकी थाली में आ गया है, अभी आप खाना शुरू नहीं किया, भाव कोई मुनिराज अचानक आ जाए घर में, उसमें से आधी रोटी दे दो, एक रोटी दे दो, दो पीस मिठाई के दे दो, जो भी आपने रखा दे दो। फिर दोबारा मांगना मत कि एक रोटी चली गई, एक रोटी और गर्मा गर्म ला के दे दो। जो मिल गया जो ऐसा वैसे ही रखना, उसमें और मत मांगना। कर्मों की नजरा होती है। छोटी छोटी बातों को बहुत गहरा, ये Jain दर्शन बहुत गहरा दर्शन। मैंने कई बार बोला, जब आप रास्ते में जाते हो तो टिफिन लेके साथ जाते हो, रास्ते में कोई साधु कोई मिल जाते हैं, साथ में प्रासुक पानी लेके जाओ, गर्म पानी लेके जाओ, भोजन लेके जाओ, रास्ते में कोई मुनिराज मिल जाए, अपनी गाड़ी रुकाओ, कृपा करो, पानी का अवसर ले लो, भोजन का अवसर ले लो, कोई सूखी चीज ले लो। और उस समय उनको ज़रूरत होती है और आप दे देते हैं, शुद्ध प्रासकार होता है और भावपूर्वक देना। इस प्रकार प्रतिक्रमण है कि भाव से स्वभाव में आना, पर से स्वयं में आना, मिथ्यात्व से समकत में आना, अव्रत से व्रत में आना, प्रमाद से अप्रमत्तत्व में आना, कषाय से अक्षाय में आना, अशुभ योग से शुभ योग में आना, कर्ता भाव छोड़ करके दृष्टा भाव में आना। प्रतिक्रमण कर्ता भाव से नहीं करना, दृष्टा भाव। हमारी सारी साधना दृष्टा की है। जहाँ जहाँ तुमने कर्ता भाव किया, मैंने किया, मैं करूँगा, तो सब कर्मों का बंधन है। प्रतिक्रमण कर्ता भाव से छोड़ करके दृष्टा भाव में आना। प्रतिक्रमण क्यों करते हैं?
प्रतिक्रमण का अर्थ आ गया, प्रतिक्रमण क्यों करते हैं और प्रतिक्रमण कैसे करना, बस तीन ही बातें आज करेंगे, फिर और कुछ भी पंद्रह मिनट का हम प्रतिक्रमण, भाव प्रतिक्रमण भी आज करेंगे। जिनको प्रतिक्रमण नहीं आता, पूरी पार्टी नहीं आती, वो भी प्रतिक्रमण कर सकते हैं। भावपूर्वक प्रतिक्रमण। प्रतिक्रमण क्यों करना? व्रत में लगे हुए दोषों का प्रतिक्रमण करना। बेहोशी में जो पाप, बेहोशी कब आती है? विभाव आता है जब क्रोध, मान, माया, लोभ, राग, द्वेष के वशीभूत होकर के हम वचन बोल देते हैं, हम कुछ भी कह देते हैं, अपने अहंकार में आ जाते हैं। वो बेहोशी के द्वारा जो दोष लगे हैं उनका प्रतिक्रमण करना, आत्मा की शुद्धि के लिए प्रतिक्रमण करना, आत्मा पर लगे हुए कर्मों की उदीर्णा के लिए प्रतिक्रमण करना, व्रतों में दोष लगे उनके लिए प्रतिक्रमण करना, ज्ञाता दृष्टा भाव में रह कर के प्रतिक्रमण करना। प्रतिक्रमण जब भी करोगे ज्ञाता दृष्टा भाव में रह करके प्रतिक्रमण। प्रतिक्रमण कैसे करना, प्रतिक्रमण क्या है, प्रतिक्रमण क्यों करना, प्रतिक्रमण कैसे करना, थर्ड स्टेज है प्रतिक्रमण कैसे करना। प्रतिक्रमण प्रतिपल प्रतिक्षण हो सकता है। रात को सोए उठ करके प्रतिक्रमण करो, प्रभु मैं चार पाँच घंटे मोह निद्रा में सो गया, कितने दोष लगे स्वप्न में, स्वप्न के एक स्वार्थ दोषों में उठते बैठते चलते करवट बदलते किसी सूक्ष्म प्राणी की हिंसा हो गई, उठ करके भगवान को वंदन करके प्रतिक्रमण कर सकते हैं। देखिए, प्रतिक्रमण कभी जल्दी जल्दी नहीं करना, दपड़ दपड़ नहीं करना। पंजा सुत्ता गमे अत्था गमे तद भया गमे श्रुति जो कुछ, प्रतिक्रमण कभी भी जल्दी जल्दी नहीं करना। कि शीघ्रता पूर्व का प्रतिक्रमण करोगे तो आप भाव से नहीं जुड़ोगे, मोह निद्रा नहीं टूटेगी, मन बाहर जा रहा है। जब आप कभी भी देखो, आप जल्दी जल्दी प्रतिक्रमण करते हैं तो मन आपका साथ होता है, मन कहीं और होता है, वचन कहीं और होती है, काया कहीं और होती है। केवल आपने खाना पूर्ति की प्रतिक्रमण कर लिया। तो पहला, the most important crucial point is that that we should not repeat speedily the words. शीघ्रता से प्रतिक्रमण नहीं करना, भावपूर्वक प्रतिक्रमण करना। यदि आपका भाव जुड़ा है तो मोह निद्रा टूटेगी, भाव नहीं जुड़ा तो आपकी मोह निद्रा कैसे टूटेगी? जब आप प्रतिक्रमण करते हैं तो आप प्रतिक्रमण करते समय आर्त रौद्र ध्यान नहीं होना, धर्म ध्यान और शुक्ल ध्यान की तरफ जाता है। जब आप भूत और भविष्य की ओर होते हैं तो आर्त और रौद्र ध्यान होता है। जब आप भूत भविष्य को छोड़ करके वर्तमान की ओर होते हैं तो आप धर्म ध्यान की होते हैं। तो वर्तमान क्षण का प्रतिक्रमण है, ना भूत का है ना भविष्य का है। जो घटना घट गई घट गई, आप वर्तमान क्षण में आप प्रतिक्रमण कर रहे हैं। वर्तमान क्षण का प्रतिक्रमण, वर्तमान का क्षण का प्रतिक्रमण हमें वर्तमान में ले जाता है। हमें आर्त, आर्त रौद्र ध्यान क्या है? हम रोज कहते हैं आर्त ध्यान, रौद्र ध्यान, धर्म ध्यान, शुक्ल ध्यान, चार ध्यान है। जो ध्यान हम ध्याते ही रहते हैं। आर्त रौद्र ध्यान क्या है? सिंपल भाषा में आपके हाथ से कोई बहुत बहुमूल्य क्रॉकरी लेके आए या कोई ऐसा सामान लेके आए, ठोकर लगी, टूट गई, पर आपको कोई कहने वाला नहीं, पर मन में ही एक भाव आता है, आज इतनी बढ़िया टूट गई, वह है आर्त ध्यान। वही क्रॉकरी तुम्हारे नौकर से टूट गई और फिर आप उसको कहते दिखाई नहीं देता, आंखें हैं, बटन है, दिखाई नहीं देता, इतनी बढ़िया क्रॉकरी थी तोड़ दी तूने। तुम भी डांटते हो, घर के और भी डांटते हो, बेचारा डांट खा के कुछ बोल तो सकता नहीं, पर वो बहुत दुखी है, अंदर से पीड़ित होता है, वो है रौद्र ध्यान। तो आर्त रौद्र ध्यान तो हम ध्याते ही रहते हैं मन में, या फिर क्रोध करना, गुस्सा करना, चिड़चिड़ापन लेना, डिप्रेशन, ये दो ध्यान, आर्त रौद्र ध्यान डिप्रेशन का कारण बनते हैं। धर्म, जब आप धर्म है अपना स्वभाव में आने आते हैं, धर्म होता है। फिर धर्म के पार जब शुक्ल आत्मा का आत्मा में प्रवेश हो जाता है, वो शुक्ल ध्यान होता है। ये प्रतिक्रमण आपका आर्त रौद्र छोड़ करके धर्म से शुक्ल ध्यान की ओर जाने का है, क्योंकि आपने भूत भविष्य की बात छोड़ दी, वर्तमान क्षण में आ गया। आपसे क्रॉकरी टूटी, कुछ भी टूटी, आपने प्रतिक्रमण किया हो, ये तो क्षण भंगुर चीज है, मुझे क्या करना है, मैं तो आत्मा हूँ, ये क्रॉकरी मेरे क्या काम आएगी, नहीं आ... वो भाव जब भीतर आते हैं तो धर्म में आते हैं। धर्म से आप जब गहरे चले जाते हैं और आपके आत्म प्रदेशों में आप लीन होना शुरू कर जाते हैं, वो शुक्ल ध्यान हो जाता है। तो ऐसे ही जब आप प्रतिक्रमण करते हैं, प्रतिक्रमण करते समय आप भूत भविष्य को छोड़ करके वर्तमान में आते समय, आप वर्तमान में आने के बाद आपके भीतर एक आह्लाद, आनंद, प्रेम, पुलकित का भाव होता है। आप भीतर से समृद्ध होते हैं, आनंदित होते हैं, पुलकित होते हैं, रोमांचित होते हैं, और जो जो आपके मन में भाव आता है वो अंतःकरण से बोलते चले जाते हैं और असंख्यात भाव से संख्यात भाव में आ जाते हैं। वो प्रतिक्रमण शुरुआत हो जाता है और प्रतिक्रमण गहरा चला जाता है और आपके भीतर गुण प्रकट होने लग जाते हैं, आपकी रुचि बढ़ जाती है, आपकी आत्मा के गुण प्रकट हो जाते हैं। आत्मा के आत्मा के गुण हैं अनंत ज्ञान, अनंत दर्शन, अनंत सुख, अनंत शक्ति, वो प्रकट होने लग जाती है। आप आनंदित हो जाते हैं, पुलकित हो जाते हैं, रोमांचित हो जाते हैं, आनंदित हो जाते हैं। वो प्रतिक्रमण धर्म ध्यान से शुक्ल ध्यान, हमारा सबका लक्ष्य क्या है? शुक्ल ध्यान। ये जो चार दिन के ध्यान शिविर हैं, दो दिन के ध्यान शिविर हैं, आपको उसका आनंद आएगा। धर्म ध्यान से शुक्ल ध्यान, और जब शुक्ल ध्यान में जाते हैं इतना आनंद भीतर से प्रकट होता है, बरसता है, बहता है, प्रवाहित होता है, रूपांतरित होता है। प्रतिक्रमण गुण प्रकट होते हैं। मन जो बाहर जा रहा था वो भीतर आ जाता है। जब आपका मन बाहर जा रहा हो तो प्रतिक्रमण आप करते समय सारे पाठ मत पढ़ना, रुक जाना, दोबारा पाठ पढ़ो। एक घंटा प्रतिक्रमण, डेढ़ घंटा भी लग जाए तो चलेगा, पर समय पूरा नहीं करना। मान लिया आपने इच्छा करण का पाठ पढ़ा, आपका मन बाहर चला गया, तो क्या करना? दोबारा पाठ पढ़ो। एक एक शब्द को इच्छा कारेन संधि से भगवान ईर्या वयं परिकमामि इच्छंग इच्छामि परिकम्युं ईर्या वही आए विराहण आए गमना गमने, अर्थ याद है तो पढ़ो। जिसको अर्थ याद नहीं है वो हिंदी का प्रतिक्रमण भी कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि संस्कृत प्राकृत ही पढ़ना है, संस्कृत प्राकृत पढ़ो तो अच्छा है, नहीं तो आप हिंदी का प्रतिक्रमण भी पढ़ सकते हो। प्रतिक्रमण आपके जीवन में एक संजीवनी है, बहुत प्रतिक्रमण का लाभ है। एक एग्जाम्पल दे करके मैं बात पूरी कर देना चाहता हूँ। प्रभु महावीर के समोसरण में एक दिन, दिन के चौथे पहर ज्योतिष चक्र के दोनों देव इंद्र और सूर्य प्रभु के दर्शनार्थ आ गए। चारों ओर प्रकाश ही प्रकाश हो गया। और क्योंकि साक्षात देव वैसे अपनी ओरिजिनल रूप में नहीं आते, विकर्मना करके आते हैं। उस समय साक्षात इंद्र, चंद्रमा और सूर्य दोनों ही देव आ गए, प्रकाश ही प्रकाश हो गया। उस समय भगवान देशना दे रहे थे, तो साध्वी वृंद भी थे, चंदनबाला, मृगावती और भी साध्वी थी। तो भगवान ने देशना दी तो महासती चंदनबाला तो चली गई सूर्यास्त समय देख करके, परंतु मृगावती वहाँ बैठी रही, उसको पता ही नहीं लगा। सूरज साक्षात आ गया, प्रकाश ही प्रकाश था। जब सूर्य देव चले गए, चंद्रदेव चले गए तो अंधकार हो गया। तो मृगावती ने सोचा तो अंधकार हो गया, तो फिर उसके बाद गई मृगावती। जब बाद में गई तो चंदना ने पलाम दिया, तुमको ध्यान रखना चाहिए, विवेक रखना चाहिए, सूर्यास्त से पहले आ जाना चाहिए, तुमने लेट कर दिया, ऐसा नहीं करना चाहिए। उसको उपलाम दिया। तो मृगावती बोली कि मैं इसकी मासी लगती हूँ, इसने मुझे उपलाम दिया, मेरी क्या गलती है? मुझे दिखा, सूर्य चंद्र विराजमान थे, उन्होंने कहा भी, भी सूर्य विराजमान थे तो मैं नहीं आ सकी, तो उसको मुझे बुला लेना चाहिए था, बुलाया क्यों नहीं? वो बोला मुझे डांटती है, मुझे कहती है, और सबके सामने डांटती। ये भाव मन में आते हैं, भाव मन में आए तो उठ करके चली गई। चलने के बाद वापस मन में भाव आए, ओहो उनकी क्या गलती है, गलती तो मेरी है, मैं बहुत देर तक बैठी रही, मुझे उठ के आना चाहिए था, तो गुरुनी ने मुझे उपलाम दिया, सत्य उपलाम दिया। भगवान के समोसरण में कोई किसी को उठाता है क्या? क्यों उठाए वो? मेरे विवेक रखना चाहिए, मुझे विवेक नहीं रखा, मेरी गलती है, उसकी कोई गलती नहीं। मैंने गलत ही उनको मन में धारणा लाई कि मुझे उन्हें उपलाम दिया, मेरी क्या गलती थी, मैं उसकी मासी लगती हूँ, मेरी बेइज्जती कर दी। सारे भाव उसके मन में आए। अब वही भाव प्रतिक्रमण, ये प्रतिक्रमण की बात मैं कह रहा हूँ, साक्षात जो घटना घटी, प्रतिक्रमण किया, आलोचना की, उसकी क्या गलती? गलती तो मेरी गलती है, मुझे जल्दी आ जाना चाहिए था। गुरुनी सत्य कहती है, सूर्यास्त के बाद साध्वी को कल्पता नहीं है, सत्य कहा उन्होंने, अपने अंतःकरण से आलोचना प्रतिक्रमण प्रायश्चित कर दी। वो भाव जो आए थे वो भाव वापस आ गए, लौटने लगे। लौट इतनी गहरी आलोचना की, कितनी गहरी आलोचना की, केवल ज्ञान हो गया, केवल ज्ञान हो गया। अब रात्रि का समय है, बैठी है, उधर से एक सांप गुजर रहा था और चंदना जहाँ गुरनी सोई थी उसको लगा कि ये सांप गुरनी को स्पर्श, उसने गुरनी का हाथ ऊपर किया, चंदना की नींद खुल गई। कहती ये क्या मेरा हाथ ऊपर किया? कहती गुरनी सांप जा रहा था, मैंने हाथ ऊपर कर दिया। इतनी अंधेरी रात में आपको कैसे दिखाई दिया सांप? गुरनी आपकी कृपा, आपको ज्ञान हो गया है, आपकी कृपा, आपको केवल ज्ञान हो गया, आपकी कृपा। अब चंदन वाला ने पश्चात किया, ओहो केवल ज्ञानी की मैंने अशातना कर दी, इसको तो केवल ज्ञान हो गया, मैंने कितना दोष लगाया, कितनी अशातना की इन पर, धिक्कार है मेरी आत्मा को, ऐसी उच्च साध्वी को जिसको केवल ज्ञान हो गया, मेरे को ज्ञान नहीं है, मैंने इसकी आलोचना की, मैंने इसको डांटा उपलाम दिया। चंदन बाला प्रतिक्रमण करती है, आलोचना करती है, गहरी आलोचना करती है, चंदन बाला को केवल ज्ञान हो गया।
ये है आलोचना प्रतिक्रमण प्रायश्चित का भाव। गहरे भाव होने चाहिए। गहरे भाव से तुम प्रतिक्रमण करो, आलोचना करो तो बहुत भीतर से समृद्धि के साथ साथ बाहर की समृद्धि प्रकट होती है। जैसे कोई खेती करता है तो गेहूं के लिए करता है, भूसा तो अपने आप आ जाता है, पुण्य तो अपने आप आ जाएगी, कर्मों की नजरा होती है। दूसरा एग्जाम्पल था प्रश्नचंद्र राज ऋषि, आपने सुना था, युद्ध करते करते कितने कर्मों का बंधन कर लिया था, भूत भविष्य में चला गया, मेरा बेटा राज्य ले लिया, ऐसा करूंगा ऐसा करूंगा। जब भूत भविष्य को छोड़ा और वर्तमान क्षण में आ गया, किसका बेटा, कौन सा राज, मैं मुनि हूँ, ऐसे हाथ किया तो कुछ भी नहीं मेरे पास। आलोचना की, प्रतिक्रमण किया, वो जो नरक के बंधन बांधे थे, केवल ज्ञान हो। ये भाव की बात है, भाव शुद्धि की बात है। प्रतिक्रमण करना, आलोचना कैसे करना, बहुत भाव से करना। आंखें बंद, मन वचन काया शांत, शरीर शांत, विचार शांत, सृष्टि शांत। मन वचन काया के पार स्वयं में स्थित हो जाइए, ज्ञाता दृष्टा भाव में आ जाइए। अरिहंत परमात्मा सीमंधर स्वामी भगवान को वंदन करते हुए, अरिहंत परमात्मा श्री सीमंधर स्वामी प्रभु, मेरे शब्दों के साथ आप अपने भाव जोड़ते चले जाइए। मेरा स्वरूप अनाहारक है, मतलब आत्मा आहार नहीं लेती, मैं आत्मा अनाहारक हूँ, तो भी मैंने सचित अचित मिश्र आहार किया, शरीर ने किया, तो भी मैंने सचित अचित मिश्र आहार किया, कराया, अनुमोदन किया। इस भाव पर भाव अनंत भावों में आहार के प्रति मैं लुब्ध हुआ। मैंने भोजन में किंचित मात्र रस लिया, भोजन को लेकर कोई क्रिया प्रतिक्रिया की, जहाँ जहाँ आपने क्रिया प्रतिक्रिया की, अंतःकरण से आप आलोचना कर लीजिए। मैंने भोजन को लेकर के कोई क्रिया प्रतिक्रिया की, कराई, करने वालों का अनुमोदन किया, उसके लिए मैं अंतःकरण से क्षमा मांगता हूँ। प्रभो मुझे क्षमा करो, प्रभो मुझे क्षमा करो, प्रभो मुझे क्षमा करो।
इस शरीर में रहते हुए, शरीर में रहते हुए मैंने अकेंद्रिय से लेकर पचेंद्रिय तक, एक इंद्रिय, दो इंद्रिय, तीन इंद्रिय, चार इंद्रिय, पांच इंद्रिय तक के जीवों की हिंसा की, कराई, उसका अनुमोदन किया। उठते बैठते चलते, भोजन बनाते परोसते, क्रिया करते, अकेंद्रिय से पचेंद्रिय तक जीवों की हिंसा की कराई, उसका अनुमोदन किया। झूठ बोला, बुलवाया, बोलते हुए का अनुमोदन किया। चोरी की, कराई, उसका अनुमोदन किया। मैथुन सेवा, सेवाया, सेवते हुए का अनुमोदन किया। मैंने परिग्रह रखा, रखवाया या उसका अनुमोदन किया। एक एक शब्द अपने भावों के साथ, जहाँ जहाँ आपने परिग्रह रखा या आपने झूठ बोला, चोरी की, कुशील का सेवन हो गया हो, परिग्रह रखा, रखवाया, जहाँ आप अपने अंतःकरण से अपने पापों की आलोचना करेंगे, शब्दों के साथ अपने अंतःकरण से जुड़ जाइए, उसका अनुमोदन किया, तो मैं उन समस्त कर्मों की आलोचना, प्रतिक्रमण, प्रायश्चित करता हूँ। इस शरीर के द्वारा, इस शरीर के द्वारा मैंने कषायों का सेवन किया, क्रोध, मान, माया, लोभ स्वयं किया, कराया, करने वालों का अनुमोदन किया, तो उसके लिए हे प्रभु मैं आलोचना, प्रतिक्रमण, प्रायश्चित करता हूँ। अंतर के गहरे भावों में चले जाइए, शब्द नहीं, शब्द से आपका अंतःकरण जुड़ना चाहिए। ये पांच अनुव्रत, पांच महाव्रत आ गए। अकेंद्रीय से पचेंद्रिय तक हिंसा आ गई। हे प्रभु, मैंने अपने मुख से पर पीड़ाकारी वचन बोले, किसी को दुख पहुंचा, पर पीड़ाकारी वचन बोले, तो उसके लिए प्रभु मैं आलोचना, प्रतिक्रमण, प्रायश्चित करता हूँ। आज दिवस भर में चौरासी लाख जीवा योनियों में किसी जीव को, चौरासी लाख जीवा योनियों में किसी जीव को उठते बैठते हिलते चलते दुख दिया हो या उसकी हिंसा की हो, तो उसके लिए प्रभु आलोचना, प्रतिक्रमण, प्रायश्चित करता हूँ।
ये सब कुछ, ये कर, सभी कर्म मेरे इस देहने की देहने की मैं आत्मा, मेरा स्वभाव केवल ज्ञाता दृष्टा है। जो भी कर्म किए मन से, वचन से, काया से, देहने किए मेरा स्वभाव केवल ज्ञाता दृष्टा है। संपूर्ण दिवस में मैं स्वभाव से, मैं विभाव, स्वभाव से विभाव में गया। मेरा स्वभाव ज्ञाता दृष्टा है, मैं विभाव में चला गया, क्षय में चला गया। तो उस विभाव की मैं आलोचना, प्रतिक्रमण, प्रायश्चित करता हूँ प्रभु। दिन भर में, पूरे दिवस भर में कहीं पर भी मेरा भेद विज्ञान छूट गया हो। भेद ज्ञान का अर्थ है देह और आत्मा भिन्न भिन्न है। आत्मा को भूल गए और देह को आत्मा मान करके सब कार्य करते रहे। भेद ज्ञान जहाँ जहाँ छूट गया हो प्रभु, दिन भर में कहीं पर भी मेरा भेद विज्ञान छूट गया हो तो उसके लिए प्रभु मैं प्रतिक्रमण, आलोचना, प्रायश्चित करता हूँ। और भीतर गहरे चले जाइए, जहाँ जहाँ दोष पाप लगे उसकी अंतःकरण से आलोचना कर लीजिए। प्रभु मैंने किसी की निंदा की, कराई या उसकी अनुमोदना की। प्रभु मैंने किसी की निंदा की, कराई या उसकी अनुमोदना की। नींद में, प्रमाद में, स्वप्न में, स्वप्न के 108 दोषों में, नींद में, प्रमाद में, स्वप्न में, स्वप्न के 108 दोषों में, जहाँ कहीं भी कर्म बंधन हुआ हो, जहाँ कहीं भी कर्म बंधन हुआ हो प्रभु, उसके लिए मैं अंतःकरण से क्षमा मांगता हूँ। प्रभु मैं आलोचना, प्रतिक्रमण, प्रायश्चित करता हूँ।
सुबह से लेकर अभी तक जो जो भी कर्म किया, सुबह से लेकर अभी तक जो जो भी कर्म किया, वह सारा इस विनाशी शरीर ने किया। समस्त कर्म को ज्ञाता व दृष्टा भाव से आत्मा की साक्षी में समस्त कर्मों को ज्ञाता व दृष्टा भाव से आत्मा की साक्षी से स्वयं से भिन्न करता हूँ। अर्थात जो कुछ भी किया, इस देह ने किया, मन वचन काया ने किया, मैं आत्मा मात्र दृष्टा हूँ। भेद विज्ञान कर दीजिए। समस्त कर्मों को ज्ञाता व दृष्टा भाव से आत्मा की साक्षी में स्वयं से मैं भिन्न करता हूँ। जो कुछ किया विनाशी शरीर ने किया, अभी तक, सुबह से लेकर अभी तक जो कुछ भी किया, कराया, अनुमोदना मन से, वचन से, काया से, वह सब कुछ इस शरीर ने किया। मैं सिर्फ एक शुद्ध आत्मा हूँ, मैं सिर्फ एक शुद्ध आत्मा हूँ, मैं सिर्फ एक शुद्ध आत्मा हूँ। मैंने कर्म करते हुए कर्ता भाव लाया। कर्ता भाव दुख, दरिद्र, दुर्भाग्य का प्रतीक है। दृष्टा भाव सुख, समृद्धि, सौभाग्य देता है। कर्ता भाव संसार में ले जाता है, चार गति चौरासी लाख योनियों में भटकाता है। जो कुछ भी मैंने किया, कराया, अनुमोदा, मन से, वचन से, काया से, सब कुछ इस शरीर ने किया है। मैं सिर्फ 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 एक शुद्ध आत्मा हूँ। मैंने कर्म करते हुए कर्ता भाव लाया हो तो उसके लिए हे प्रभु मैं क्षमा मांगता हूँ, आलोचना प्रतिक्रमण प्रायश्चित करता हूँ। प्रभु मुझे क्षमा करो, प्रभु मुझे क्षमा करो, प्रभु मुझे क्षमा करो। ये आपके दिन भर की आलोचना है। इसी शांति में बने रहें। और भी कुछ आपको याद रहा हो उसकी आलोचना प्रतिक्रमण कर लीजिए। गहरे ध्यान में डूब जाइए। क्षण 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 सजग रह, अपने कर्म सुधार, सुख से जीने की कला अपनी ओर निहार। सुख से जीने की कला अपनी ओर निहार। नमन करें हम धर्म को, धर्म बड़ा बलवान, धर्म सदा रक्षा करे, धर्म करे कल्याण, धर्म सदा रक्षा करे, धर्म करे कल्याण। सबका भला हो, सबका मंगल हो, सबका शुभ हो। इसी में एक लंबा गहरा श्वास लें। अरिहंत परमात्मा के चरणों में कृतज्ञता ज्ञापित करें। एक और लंबा गहरा श्वास, अरिहंत परमात्मा को नमन और वंदन। दोनों हाथों को कोमलता से आंखों पर ले जाएं। धीरे से, whenever you like you can open your eyes, अपनी आंखें धीरे से खोल सकते हैं। मंगल पाठ सुनेंगे। नमो अरिहंतानंग नमो सिद्धानंग नमो आर्यनंग नमो जयनंग नमो लोय सब सावनंग धम्मो मंगल मुखीठम ahimsa संयमो तवो देवावित्तंग नमं संति जस धम्मे से आमनो श्री चत्तारी मंगलम अरहंता मंगलम सिद्धा मंगलम साहु मंगलम केवली पनत्तो धम्मो मंगलम। चत्तारी लोगोत्तम अरहंता लोगोत्तम सिद्धा लोगोत्तम साहु लोगोत्तम केवली पनत्तो धम्मो लोगोत्तम। चत्तारी शरणं पवज्जामि अरहंते शरणं पवज्जामि सिद्धे शरणं पवज्जामि साहु शरणं पवज्जामि केवली पनत्तं धम्मं शरणं पवज्जामि। चार शरण हरण जगत में।
हरण जगत में और ना शरणा कोई होगा जो भव्य प्राणी करे आराधन उस अजर अमर पद होगा, उसका सदा ही मंगल होगा।
अच्छा लिखा आपने, अच्छा लिखा आपने।
शिव मैं देखूँ साईं, मैं तो शिव मैं देखूँ साईं। शिव मैं देखूँ साईं, मैं तो शिव मैं देखूँ साईं।